नमस्कार साथियों, doctor Umang Khanna homeopathic clinic के इस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है। साथियों, आज हम बात करेंगे PYOGENIC लिवर डिजीज़ यानी कि LIVER ABSCESS की। LIVER ABSCESS जो एक बहुत बड़ी समस्या होती है और अपने जिस परिवार में किसी को यह समस्या हो जाती है पूरा परिवार परेशान रहता है। लिवर साथियों एक बहुत इम्पॉर्टेंट आर्गन है बॉडी का, बहुत वाइटल आर्गन है जो 400 से ज़्यादा, 400 से ज़्यादा मेटाबॉलिक फंक्शंस को परफॉर्म करता है। लेकिन जब अपने लिवर में एब्सेस हो जाता है यानी लिवर में पस बन जाता है तो ये जो फंक्शन होते हैं 400 या इससे ज़्यादा फंक्शंस होते हैं, यह डीरेंज हो जाते हैं, डिस मैनेज हो जाते हैं और जब यह डीरेंज हो जाते हैं तो आपके शरीर को समस्या होती है। इसलिए अगर किसी को LIVER ABSCESS का कंडीशन है तो उसे डॉक्टर को भी तुरंत दिखाना चाहिए और इसके लिए जो भी संभावित कदम है सारे उठाने चाहिए कि आपके लिवर का जो इन्फेक्शन है वह ठीक हो जाए। हम आपको बताएंगे PYOGENIC LIVER ABSCESS यानी LIVER ABSCESS यानी पीएलए को ठीक करने की 10 कारगर होम्योपैथिक दवाएं। सबसे पहले साथियों जान लेते हैं कि LIVER ABSCESS होता क्या है। साथियों LIVER ABSCESS का पूरा नाम PYOGENIC LIVER ABSCESS है और पायोजेनिक का मतलब होता है पस फॉर्मेशन, यानी जब भी आपके लिवर में पस फॉर्मेशन होता है वह ही PYOGENIC LIVER ABSCESS की स्थिति होती है। अब PYOGENIC लिवर इन्फेक्शन कब होता है, पस कब बनता है? पस साथियों आपका तब बनता है जब आपके लिवर में कोई इन्फेक्शन होता है और जो आपका बॉडी का इम्यून सिस्टम है वो उससे लड़ाई का प्रयास करता है और लड़ाई में जीतता भी है। जीतने के बाद जो डेड सेल बनते हैं वही पस होता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन उसमें हो जाता है और वह पस आपका जब ड्रेन नहीं हो पाता है लिवर से और लिवर के ही किसी पॉकेट में फ्लूइड में फिल हो जाता है, वही स्थिति आपका LIVER ABSCESS की स्थिति होती है। यह एक भयावह स्थिति है, खतरनाक स्थिति है, तुरंत मेडिकल अटेंशन मांगती है। बात कर लेते हैं साथियों इसके सिम्टम्स की। सिम्टम्स साथियों LIVER ABSCESS का वेट लॉस एक बहुत बड़ा सिम्टम होता है। लिवर आपके राइट साइड रिब्स के नीचे या रिब्स के पीछे होता है तो यहाँ पर आपको पेन होता है, यानी राइट साइड रिब्स जहाँ पे आपकी खत्म होती है वहाँ आपके पेन होता है। लोअर एब्डोमेन में आपके पेन होता है, आप फीवरिश होते हैं, आपको वॉमिटिंग महसूस होती है, आपको बाइल आता है और आपका वेट लॉस होने लगता है। यह सब इसके मुख्य सिम्टम्स हैं। बात कर लेते हैं इसके कॉजेज़ की। साथियों PYOGENIC LIVER ABSCESS का बहुत सारा कॉज होता है, जिसमें कि सबसे बड़ा कॉज जो होता है PYOGENIC LIVER ABSCESS का वो आपका ट्रॉमा या लिवर का स्लगिश काम करना होता है। इस तरह के तमाम कारण हैं जो आपके हो सकते हैं। किसी ने कभी आ, जो आपके बाइल के ट्यूब होते हैं वो डैमेज हो जाते हैं, वो एक कॉज होता है। कभी कोई एंडोस्कोपी कराया होता है, उससे जो डैमेज होता है उस गट में, उससे जो है वह आपको LIVER ABSCESS हो सकता है। इस तरह तमाम कारण हैं जो आपको LIVER ABSCESS कॉज कर सकते हैं। homeopathy में साथियों LIVER ABSCESS की अच्छी दवाएँ हैं, कारगर दवाएँ हैं। हम आपको बताएँगे उसको ठीक करने की 10 कारगर दवाएँ और उन दवाओं के माध्यम से प्रयास करेंगे कि आपके मन में जो भी LIVER ABSCESS, आपके परिवार या रिश्तेदार को किसी को LIVER ABSCESS है, आपके मन में जो भी सवाल उठ रहे हैं उसको दवा के फॉर्म में, सिम्टम के रूप में जवाब हम दवा के फॉर्म में दे दें। लेकिन ये साथियों बता दें, यह आपकी जानकारी के लिए दवाएँ हैं। कोई भी दवा बिना कुशल चिकित्सक से पूछे मत लीजिएगा। homeopathy में सिम्टम व्यक्ति टू व्यक्ति भिन्न हो सकते हैं। चलते हैं साथियों सफ़र पे, आपको बताते हैं PYOGENIC LIVER ABSCESS यानी LIVER ABSCESS यानी पीएलए को ठीक करने की 10 कारगर होम्योपैथिक दवाएँ। साथियों, LIVER ABSCESS का मतलब लिवर में पस, और अगर आपका ये लिवर का पस सूख जाए तो आपका LIVER ABSCESS ठीक होने की संभावना बहुत बढ़ जाती है। और इसी श्रृंखला की हमारी दवा है या सबसे इंपॉर्टेंट दवा है LIVER ABSCESS को ठीक करने की, और दवा का नाम है हिपर सल्फ्यूरिस। हिपर सल्फ वन एम पावर में तीन खुराक पचपन मिनट के फासले पर आप हफ्ते में एक बार वीकली उस स्थिति में ले सकते हैं जब आपके लिवर में पस पड़ा हो, आपके राइट साइड रिब्स के नीचे चलने से बहुत पेन होता हो और आपका एब्डोमेन डिस्टेंडेड यानी कि गैस से भरा रहता हो। अगर यह सिम्टम हो तो हिपर सल्फ आपकी LIVER ABSCESS को ठीक करने के एक मील का पत्थर दवा साबित हो सकती है, आपके LIVER ABSCESS को पस को सुखा के ठीक कर, कर सकती है। हिपर सल्फ का साथियों एक और सिम्टम होता है जिसको आप अपने संज्ञान में ले सकते हैं। हिपर सल्फ का मरीज़ को सर्दी और गर्मी दोनों ज़्यादा लगती है और सर्दी और गर्मी चेंज ऑफ वेदर से जो उसकी हाइपर सेंसिटिविटी होती है उससे उसको जल्दी कोई भी बीमारी हो जाती है। जैसे कि कुछ लोग होते कहते साहब एकदम से गर्मी में गए तो नज़ला हो गया, एकदम से सर्दी में आए तो नज़ला हो गया, सुबह उठे तो चीखें आने लगी। तो इस तरह का जो मॉर्निंग और इवनिंग का एग्रावेशन होता है, यह हिपर सल्फ का एक की नोट सिम्टम है। तो अगर आपके लिवर में पस है जो कि LIVER ABSCESS में होता है तो उसको सुखाने की सबसे अच्छी दवा हिपर सल्फ्यूरिस है। एक साथियों स्थिति आती है LIVER ABSCESS के केस में कि आपके राइट साइड बहुत तेज पेन हो रहा है रिब्स के नीचे और वह जलन पैदा कर रहा है, बर्निंग पैदा कर रहा है। तो अगर यह कंडीशन आपके है कि आपके राइट साइड पेन हो रहा है और वह बहुत जलन बर्निंग पैदा कर रहा है तो उस कंडीशन को ठीक करने की बहुत कारगर दवा साथियों आर्सेनिक एल्बम है। आर्सेनिक एल्बम थर्टी दो दो बूंद दिन में तीन बार आप उस कंडीशन में ले सकते हैं जब आपके राइट साइड रिब्स के नीचे जलन हो रही है, आपको थोड़े थोड़े वक्त पे प्यास लगती है, आपको एंजाइटी बहुत रहती है, आपकी तकलीफ़ें रात में बारह से दो के बीच में बढ़ती हैं और आपको LIVER ABSCESS है। अगर यह सिम्टम आप में है साथियों तो LIVER ABSCESS आपका को सही करने की drug of the choice arsenic album है। यह दवा आपको पूर्णतया ठीक करने में सक्षम है। फिर साथियों एक स्थिति आती है किसी भी पेशेंट के कि आपके ग्लैंडुलर एब्सेस हो गया हो, यानी कि आपके किसी ग्लैंड में एब्सेस हो गया हो और ग्रीनिश कलर के पस का डिस्चार्ज हो रहा हो। अगर यह कंडीशन है जो कि LIVER ABSCESS के केस में काफ़ी पाई जाती है तो इसको ठीक करने की homeopathy में बहुत कारगर दवा मर्क सॉल है। आप मर्क सॉल्युबिलिस 30 पावर में दो दो बूंद दिन में तीन बार ले सकते हैं। आप देखेंगे कि आपका LIVER ABSCESS ठीक होने लगा उस स्थिति में जब उसमें ग्रीनिश डिस्चार्ज का आपको अपने डॉक्टर से मालूम पड़े। अगर आपको ऐसा मालूम पड़ता है जब वो ड्रेन करता है पस को तो उसमें ग्रीनिश पस निकलता है। अगर डॉक्टर आपसे ये कहता है तो उस कंडीशन को ठीक करने की homeopathy में दवा मर्क सॉल्युबिलिस है। फिर साथियों एक स्थिति आती है कि आपको खाने के बाद तकलीफें बढ़ गई। जब आपने भोजन करा, भोजन करने के बाद आपको राइट साइड एब्डोमेन में पेन होने लगा और यह पेन आपके राइट कंधे तक एक्सटेंड कर गया, चला गया। तो अगर यह स्थिति हो कि आपको खाने के बाद आपके लिवर में पेन होने लगता हो तो उसको ठीक करने की बहुत कारगर होम्योपैथिक दवा है लाइकोपोडियम क्लेवेटम। लाइकोपोडियम 30 पावर में दो दो बूंद दिन में तीन बार आप ले सकते हैं। जब आपको खाने के बाद आपकी तकलीफ़ें LIVER ABSCESS के केस में बढ़ जाती हों, आपके राइट साइड एब्डोमेन में पेन होने लगता हो और राइट कंधे पे पेन होने लगता हो और आपका पेट पूरा गैस से भरा रहता हो, आपको पेट में गुड़गुड़ाहट होती हो, पेट यानी पेट के निचले हिस्से में गैस बनती हो, लोअर एब्डोमेन में गैस बनती हो, यह स्थिति हो तो इसको ठीक करने की नंबर एक दवा है लाइकोपोडियम क्लवेटम। आप लाइको 30 पावर में लेके अपने गैस को ख़त्म कर सकते हैं, पेट की गुड़गुड़ाहट को ख़त्म कर सकते हैं और LIVER ABSCESS को भी ठीक कर सकते हैं। एक स्थिति साथियों आप में आती है, आ सकती है, किसी में आ सकती है, आप में ना है, हम तो दुआ करते हैं किसी को LIVER ABSCESS ना हो, लेकिन अगर किसी को LIVER ABSCESS है तो एक कंडीशन आ सकती है कि उसके राइट साइड रिब्स के नीचे और एब्डोमेन में अनबियरेबल पेन हो रहा हो। तो अगर आपकी यह स्थिति है कि आपको अनबियरेबल पेन हो रहा है तो उसको ठीक करने की homeopathy में बहुत कारगर दवा कैमोमिला है। आप कैमोमिला 200 पावर में दो दो बूंद दिन में तीन बार ले सकते हैं। यह दवा आपके राइट साइड रिब्स के नीचे LIVER ABSCESS के कारण होने वाले पेन को खत्म करने में पूर्णतया सक्षम है।
एक स्थिति आती है साथियों LIVER ABSCESS में, वह है तेज़ी से वेट लॉस। अगर आपके LIVER ABSCESS है और आपके तेज़ी से वेट लॉस हो रहा है, एमेसिएशन हो रहा है, तो उसको ठीक करने की homeopathy में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है सल्फर। आप सल्फर वन एम की तीन खुराक पाँच पाँच मिनट के फासले पर वीकली LIVER ABSCESS के कंडीशन में उस सिम्टम पे ले सकते हैं कि जब आपके सर्दी बहुत ज़्यादा लगती हो, आपका वेट लॉस बहुत तेज़ हो रहा हो, आपको फीवर बना रहता हो, आपको नहाना बहुत ज़्यादा पसंद ना हो और आपको खाने में मीठी चीज़ें ज़्यादा पसंद हो। अगर यह पांच सिम्टम आप में हैं तो और आपको LIVER ABSCESS है तो आपको ठीक करने में पूर्णतया सक्षम दवा सल्फर है। इसकी तीन खुराक आप हफ्ते में लेकर लाभ प्राप्त कर सकते हैं। एक स्थिति आती है साथियों LIVER ABSCESS के केस में कि आपके बहुत पतले डार्क कलर्ड पस का डिस्चार्ज हो रहा हो जो बहुत ऑफेंसिव हो, बदबूदार हो। अगर यह स्थिति है LIVER ABSCESS के केस में जब आपके डार्क कलर्ड पस का डिस्चार्ज हो रहा है तो उसको ठीक करने की homeopathy में बहुत कारगर दवा लेकेसिस है। आप लेकेसिस वन एम की तीन खुराक पचपन मिनट के फासले पर वीकली उस कंडीशन में ले सकते हैं जब आपके पस का डिस्चार्ज हो रहा हो, वह थिन हो, विस्किड हो, विस्किड यानी चमकदार हो, ब्लूइश टिंट लिए हुए हो और आपकी तकलीफ़ें रात के वक्त बढ़ती हों, तो आपकी drug of the choice Lachesis है। आप इसकी तीन खुराक वीकली लेके LIVER ABSCESS के केस में राहत पा सकते हैं। एक साथियों कंडीशन आती है LIVER ABSCESS के केस में कि अगर आपको PYOGENIC LIVER ABSCESS है तो आपके काफ़ी ज़्यादा पेन राइट साइड रिब्स के नीचे हो सकता है। अगर आपके यहाँ राइट साइड बहुत ज़्यादा पेन हो, छूने से भी आपकी तकलीफ बढ़ जाती हो, तो उस स्थिति को ठीक करने की homeopathy में बहुत कारगर दवा नक्स वोमिका है। आप नक्स वोमिका थर्टी पावर में दो दो बूंद तीन बार उस कंडीशन में ले सकते हैं कि जब आपके unbearable pain right side lower abdomen में छूने पर भी होता हो, आपका पेट साफ ना होता हो, यानी आप मोशन कई बार जाते हो लेकिन पेट ना साफ होता हो, आपको सर्दी ज़्यादा लगती हो और आप थोड़े सेंसिटिव नेचर के हों, अगर यह सब कंडीशंस है तो नक्स वोमिका आपके LIVER ABSCESS को ठीक करने की बहुत कारगर दवा है। फिर साथियों एक स्थिति आती है कि आपके LIVER ABSCESS हो और आपको बुखार आ गया हो, तो अगर आपके LIVER ABSCESS है और उस केस में आपको फीवर आ रहा है तो उसको ठीक करने की homeopathy में बहुत कारगर दवा, और अगर ये सिम्टम आपके मैच करता है तो LIVER ABSCESS को भी ठीक करने की बहुत कारगर दवा कार्बो वेजिटेबिलिस है। आपको कार्बोवेज थर्टी पावर में दो दो बूंद दिन में तीन बार ले सकते हैं। यह आपके फीवर को भी उतारेगी, आपके LIVER ABSCESS को भी ठीक करेगी और अगर आपके अपर एब्डोमेन में फ्लैचुलेंस रहती है, गैस बनती है, तो उसको भी पूर्णतया ठीक करेगी। एक स्थिति आती है साथियों कि आप जब राइट साइड करवट लेके लेटे, दाईं तरफ की करवट लेके जब आप लेटे तो आपको यहाँ बहुत तेज पेन हुआ, रिब्स के नीचे बहुत तेज पेन हुआ। अगर वह स्थिति है साथियों तो उसको ठीक करने की बहुत अच्छी दवा और LIVER ABSCESS को ठीक करने की बहुत अच्छी दवा फास्फोरस है। आप फास्फोरस वन एम की तीन खुराक पच-पच मिनट के फासले पर वीकली ले सकते हैं। उस कंडीशन में जब आपके राइट साइड करवट लेने से आपके रिब्स में पेन बढ़ता हो, आपको क्रॉनिक डायरिया हो, यानी आप कुछ खाते हो तो आपको मोशन जाना पड़ता हो, शाम के वक्त आपकी तकलीफ़ें बढ़ती हों और आपको ठंडी चीज़ें खाना बहुत पसंद हो। अगर यह चार सिम्टम आप अपने में क्लासीफाई कर पाते हैं, ढूंढ पाते हैं, तो आपको LIVER ABSCESS को ठीक करने की एक बहुत कारगर दवा फास्फोरस है। इसकी तीन खुराक पच-पच मिनट के फासले पर वीकली ले लें और देखेंगे कि आपका LIVER ABSCESS ठीक होने लगा। एक स्थिति साथियों LIVER ABSCESS में सिम्टम आ सकता है कि किसी को LIVER ABSCESS हो और जब वो लेट, लेटा रहता हो तो उसको बहुत आराम रहता हो, लेकिन जैसे ही वो चलना शुरू करता हो, जैसे ही वो मोशन में आता हो, वैसे ही उसकी तकलीफ बहुत बढ़ जाती हो। अगर यह कंडीशन LIVER ABSCESS के केस में आपके सामने है तो उसको ठीक करने की बहुत अच्छी दवा homeopathy में ब्रायनिया एल्बा है। ब्रायनिया एल्बा थर्टी दो दो बूंद दिन में तीन बार उस कंडीशन में दी जा सकती है जब आपको भूख बिल्कुल ना लगती हो, आप जब रेस्ट करते हो तो आपको पेन ख़त्म हो जाता हो, बहुत आराम रहता हो, लेकिन जैसे ही आप चलना शुरू करते हो आपकी तकलीफ़ें बढ़ जाती हों और आपको लंबे वक्त में प्यास लगती हो, एट लॉन्ग इंटरवल्स आपको प्यास लगती हो। अगर यह कंडीशंस आप में हो तो आपकी drug of the choice Bryonia alba है। इसकी थर्टी पावर में दो दो बूंद दिन में तीन बार लेके आप अपने को राहत पा सकते हैं। फिर साथियों एक कंडीशन आ सकती है LIVER ABSCESS में कि आपको LIVER ABSCESS हो और आपको ब्लड पॉइजनिंग हो गई हो। अगर यह स्थिति आपको हो कि आपके LIVER ABSCESS हो और आपके पूरे ब्लड में इन्फेक्शन फैल जाए, पूरा एरिया आपका इन्फेक्टेड हो जाए, तो उसको ठीक करने की homeopathy में बहुत कारगर दवा इचिनेशिया है। आप इचिनेशिया थर्टी पावर में दो दो बूंद दिन में तीन बार ले सकते हैं। यह दवा आपके LIVER ABSCESS को भी ठीक करेगी और आपके ब्लड पॉइजनिंग की जो कंडीशन है उससे भी आपको बाहर निकालने में, आ, में सहायक होगी। ये साथियों कुछ दवाएँ थीं आपके PYOGENIC LIVER ABSCESS को ठीक करने की।
दवाएं साथियों बहुत कारगर हैं, लेकिन हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कोई भी दवा बिना कुशल चिकित्सक से प्रिस्क्राइब करे बिना न लीजिएगा, क्योंकि homeopathy में हर व्यक्ति के सिम्टम के हिसाब से समस्याएं भी भिन्न-भिन्न हो सकती हैं। लेकिन एक दवा साथियों है जो आप सबके लिए काम की है। अगर आपको लीवर की कोई भी दिक्कत है, जिसमें कि LIVER ABSCESS भी शामिल है, तो लीवर को बचाने के लिए, लीवर को सुरक्षित रखने के लिए एक बहुत कारगर दवा है और दवा है चेलिडोनियम मेजस। आप चेलिडोनियम मेजस का मदर टिंचर 20 ड्रॉप 2 टाइम्स ले सकते हैं, यानी 20 ड्रॉप्स सुबह आधे कप पानी में और 20 ड्रॉप्स इवनिंग में आधे कप पानी में। यह एक दवा जो निश्चित रूप से आपको लिवर का कोई भी Ailment हो, जिसमें कि पीएलए यानी PYOGENIC LIVER ABSCESS भी शामिल है, उन सब दिक्कतों में आराम दे के आपके लीवर को ताकतवर बनाएगी। ये साथियों दवाएं थीं आपके LIVER ABSCESS को ठीक करने के लिए, आपको homeopathy के करीब लाने के लिए। अगर आपको साथियों यह वीडियो अच्छा लगा हो, पसंद आया हो, तो वीडियो को लाइक करिएगा, share करिएगा, अपने चैनल को सब्सक्राइब किया होगा औरों को प्रेरित कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन के जो आइकन है उसको क्लिक करके आप सबसे पहले सबसे नया वीडियो प्राप्त करते रहिएगा। आपका साथियों इतनी देर साथ रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत साधुवाद।